करनाटक में विधानसभा चुनाव सर पर हैं सभी पार्टियां चुनाव प्रचार के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रही हैं भारती जन्ता पार्टी के नेता और प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी भी चुनाव प्रचार में पूरी तरीके से जुड़ गए हैं एक माई को अपने करनाटक मिशन की शुरुआत में उन्होंने एक जनसभा को संबोधित करते हुए सीयम सिध्धर अमयया के दो सीटों से चुनाव लड़ने को लेकर सवाल उठाए थे हलाकि वो लोग सभा चुनाव में खुद भी दो सीटों से चुनाव लड़ चुके थे करनाटक में सीयम सिध्धर अमयया सिर्फ अकेले नहीं है जो दो सीटों से लड़ रहे हैं वो चामुन डेश्वरी और बादामी सीट से चुनाव लड़ रहे हैं उनके अलावा भी कई और नेता कई बड़े नाम है जो दो सीटों से चुनाव लड़ रहे हैं करनाटक की एक विधान सभा सीट है चन्ना पटना यहां से बीजेपी के टिकट पर सीपी योगेश्वर चुनाव लड़ रहे हैं सीपी योगेश्वर एक बड़े जमीनी नेता है उनके लिए पार्टी का उतना महत तो नहीं है पिछले 2013 की चुनावों में उन्होंने समाजवादी पार्टी के टिकट पर लड़कर चुनाव जीत लिया था उस खेत्र में वोकालीगा समुदायक की संख्या जादा है और वोकालीगा समुदायक के बड़े नेता माने जाते हैं इस सीट पर उन्होंने 2013 में HD कुमारा स्वामी की पतनी अनीता को जो JDS के बड़े नेता हैं कि यहां से मुकाबला मुश्किल हो सकता है CPO गेश्वर उनको मात भी दे सकते हैं इसलिए उन्होंने एक ट्रिक चली उन्होंने एक और सीट से परचा दाखिल कर दिया है जन्तदल सेकुलर के अध्यक्ष HD कुमारा स्वामी ने एक और सीट रामनगर से परचा दाखिल कर दिया है रामनगर JDS का गड़ माना जाता है अब ऐसे में सवाल ये उठता है कि कोई भी नेता किसी भी जगा दो सीटों से चुनाओ क्यों लड़ता है इसके क्या फाइदे हैं क्या नुकसान है और क्या करनाटक में ये ऐसा पहली बार हो रहा है कि कुछ बड़े नेता दो-दो सीटों से चुनाओ लड़ रहे हैं इसका जवाब है नहीं इसकी परंपरा 1985 में HD देवगौडा के समय पे भी शुरू हो गई थी साल 1985 की बात है HD देवगौडा और पुट्टा स्वामी दो राजनितिक नेता थे और दोनों बहुत करीबी माने जाते थे 1985 में पुट्टा स्वामी ने देवगौडा का साथ शोड़ने का फैसला किया और उन्होंने जाकर कॉंग्रेस पार्टी जोइन कर ली ये बात देवगौडा को नागवार गुजडिय उन्होंने कॉंग्रेस के साथ जाके साथ गाट की और एक ही सीट से जिस सीट से पुट्टा स्वामी चुनाऊ लड़ने का फैसला किया होले नारसीपुरा सीट के हाल ये थे कि वहां से पुट्टा स्वामी का वोट बैंक बहुत मजबूत माना जाता था कॉंग्रेस ने HD देवगावडा के प्रस्ताओं को स्विकार कर लिया और वहां से पुट्टा स्वामी का टिकट काट दिया और उन्हें निर्दली चुनाओ लड़ना पड़ा इस सीट पर देवगावडा 2000 वोटों से चुनाओ जीत गए पुट्टा स्वामी दूसरे नंबर पर रहे क्योंकि वो निर्दली चुनाओ लड़ रहे थे इसके बाद 1989 के चुनाओं में भी HD देवगाडा दो सीटों से चुनाओ लड़े थे होलनारसीपुरा से और कनकपुरा से उन्होंने इस अपनी रवायत को 2014 लोगसभा चुनाओं में भी जारी रखा और उन्होंने कनकपुरा और हसंदो लोगसभा सीटों से 2004 में चुनाओ जा रहा है, 1985 में HD देवगौडा की ही तरह 2018 में HD कुमारा स्वामी अपने राजनीतिक प्रतिद्वन्दी CP योगेश्वर को चन्ना पटना सीट से हराना चाहते हैं वो खुद यहां से प्रत्याशी बने हैं और उन्होंने कॉंग्रेस से साथ गाट कर ली है, ऐसा अंदर खाने में बात आ रही है, सूत्रों के हवाले से ऐसी बातें आ रही हैं कि उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी से साथ गाट करके वहां से कमजोर प्रत्याशी उतरवा दिया है जिससे SD देवगौडा की राहें आसान हो जाए और CP योगेश्वर को हराना आसान हो जाए उनके लिए इसके बदले में JDS कनक पूरा सीट से कमजोर प्रत्याशी उतरेगी जिसका आसर ये होगा कि वहां से कॉंग्रेस के प्रत्याशी DKS श्यूकुमार की राहें आसान हो जाएंगी CM सिध्धरमया की बात करें तो वो दो सीटों से चुनाव लड़ रहें हैं चामुन्डेश्वरी और बादामी चामुन्डेश्वरी में राजनीतिक जानकारों का मानना है कि चामुन्डेश्वरी उनके लिए मुश्किल सीट हो सकती है वहाँ पे जो जीत और हार का उनका प्रतिशत है वो 50-50 का है बादामी में उनकी जीत अधिक सुनिश्शित लग रही है क्योंकि वहाँ पे कुरूबा जनजाती जादा है और CM सिध्धरमया कुरूबा जाती से ही आते हैं करनाटक चुनाओं की पूरी कवरेज के लिए आप लोकमतनी उसके साथ बने रहिए आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे Facebook पेज को जरूर लाइक कीजिएगा